WHITE HOUSE को दुनिया का सबसे सिक्योर्ड हाउस कहा जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ रहते हैं दुनिया के सबसे ताकतवर देश अमेरिका के प्रेसिडेंट। आपको बता दें कि वर्ल्ड वार सेकेंड के बाद से व्हाइट हाउस की SECURITY लगातार बढ़ाने पर ही जोर दिया गया है। वाशिंगटन डी सी में बनाई गई ये आलीशान बिल्डिंग हर अमेरिकन प्रेसिडेंट का घर और ऑफिस हुआ करती है, जो कि पूरे अठारह एकड़ में फैली हुई है। व्हाइट हाउस की SECURITY का काम ना केवल व्हाइट हाउस या प्रेसिडेंट, उनकी फैमिली या फिर वहां के स्टाफ की ही देखभाल नहीं करनी, बल्कि आसपास के इलाकों की भी खासा SECURITY करनी पड़ती है। व्हाइट हाउस की SECURITY इतनी तगड़ी रखी गई है कि चाहे इस पर हजारों फीट दूर से कोई स्नाइपर हमला करे या फिर कोई गन शिप हेलीकॉप्टर, व्हाइट हाउस में लगे डिफेंस सिस्टम किसी भी हमले को रोक सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम व्हाइट हाउस में इंस्टॉल्ड सिक्योरिटी सिस्टम के बारे में जानेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं व्हाइट हाउस में लगे बुलेट प्रूफ ग्लास की। व्हाइट हाउस में कुल एक सौ बत्तीस रूम्स बनाए गए हैं और किसी को भी ये पता नहीं होता कि प्रेसिडेंट किस वक्त किस रूम में मौजूद हैं। व्हाइट हाउस में नेचुरल लाइट्स के लिए चारों तरफ विंडो पैनल लगाए गए हैं, लेकिन इसके बावजूद भी अगर कोई भी स्नाइपर प्रेसिडेंट या फिर उनकी फैमिली को निशाना बनाना चाहे तो वो इसमें कभी कामयाब नहीं हो सकता, क्योंकि व्हाइट हाउस में लगाए गए सभी window panel bullet proof glass के हैं। व्हाइट हाउस में लगाया गया बैलिस्टिक ग्लास दुनिया का सबसे मजबूत ग्लास माना जाता है, मतलब कि एक सौ सैंतालीस विंडोज पैनल, वो भी सारी की सारी बुलेट प्रूफ। इस ग्लास डिफेंस सिस्टम के बारे में किसी को भी मालूम नहीं था, लेकिन नवंबर दो हज़ार ग्यारह में ऑस्कर रोमारियो नाम के एक शख्स ने व्हाइट हाउस पर इक्कीस सौ फीट की दूरी से अपनी ही राइफल से दो गोलियां फायर की। एक गोली तो व्हाइट हाउस के लॉन में जाकर गिरी, जबकि दूसरी व्हाइट हाउस के विंडो पैनल पर। जिस रूम के विंडो पैनल पर ये गोली लगी थी उस वक्त रूम में प्रेसिडेंट ओबामा की बेटी मौजूद थी, लेकिन बैलिस्टिक ग्लास होने की वजह से रूम के अंदर गोली दाखिल न हो सकी। यह पता लगाना मुश्किल है कि व्हाइट हाउस की SECURITY किस तरह का ग्लास यूज करती है, लेकिन सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स का मानना है कि व्हाइट हाउस में इस्तेमाल किए गए ग्लास मार्केट में सेल होने वाले लेवल फोर ग्लास से भी काफी ज्यादा मजबूत हैं। अब हम बात करते हैं व्हाइट हाउस में लगे इंफ्रारेड सेंसर्स की। आपने इंफ्रारेड सेंसर्स को मूवी में जरूर देखा होगा कि किस प्रकार हीरो इनको पार कर किसी भी बिल्डिंग में दाखिल हो सकता है, लेकिन व्हाइट हाउस में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। व्हाइट हाउस में लगे इंफ्रारेड सेंसर्स को कोई भी पार नहीं कर सकता। व्हाइट हाउस का ऐसा कोई भी एरिया नहीं है जिसके कोने कोने में इंफ्रारेड सेंसर्स न लगे हों। इंसान तो दूर की बात है, अगर कोई छोटा परिंदा भी व्हाइट हाउस में दाखिल होता है तो इसका भी पता वहां की सिक्योरिटी सिस्टम को हो जाता है। अगर कोई इंफ्रारेड सेंसर्स ट्रिप करने में कामयाब भी हो जाए तो भी वह व्हाइट हाउस के छत पर मौजूद स्वाट टीम के स्नाइपर से नहीं बच सकता। व्हाइट हाउस की अगली SECURITY है मिसाइल डिफेंस सिस्टम, जो कि व्हाइट हाउस के छत पर लगाई गई है। व्हाइट हाउस की छत पर सीक्रेट तौर पर मिसाइल डिफेंस सिस्टम भी लगाया गया है, लेकिन इस सिस्टम को लोगों की नजरों से छुपा कर रखा गया है। ये डिफेंस सिस्टम केवल डिफेंस ही नहीं करता बल्कि अटैक भी कर सकता है, यानी कि व्हाइट हाउस के रेंज में किसी भी प्रकार की गतिविधि को रोकने के साथ साथ इस पर वह अटैक भी कर सकता है।
WHITE HOUSE में इस डिफेंस सिस्टम को नाइन इलेवन के खौफनाक अटैक के बाद लगाया गया था। व्हाइट हाउस एरिया को नो फ्लाई जोन डिक्लेयर किया गया है, यानी कि कोई भी हवाई जहाज या फिर एयरप्लेन व्हाइट हाउस की एरिया में फ्लाई नहीं कर सकता। यानी कि अगर किसी भी किस्म का हवाई जहाज उस एरिया में फ्लाई करता है तो उसे वहीं गिरा दिया जा सकता है। नवंबर दो हज़ार उन्नीस में एक हवाई जहाज गलती से व्हाइट हाउस के नो फ्लाई जोन एरिया में घुस गया। वैसे तो ये जहाज व्हाइट हाउस से काफी दूर था, लेकिन इसकी वजह से पूरा व्हाइट हाउस लॉकडाउन कर दिया गया, बल्कि आसपास के एरिया में भी इमरजेंसी सिचुएशन लागू कर दी गई। व्हाइट हाउस के अगली SECURITY का हिस्सा है फूड टेस्टर्स। आपने सुना होगा कि पुराने जमाने के बादशाह अपने साथ फूड टेस्टर्स रखते थे और जो भी खाना उनको दिया जाता था उसको सबसे पहले उनका फूड टेस्टर्स खाता था, ताकि अगर खाने में किसी भी प्रकार का जहर या फिर कोई अन्य चीज मिलाया गया हो तो बादशाह के खाने से पहले इसकी जानकारी हो सके। इसी प्रकार माना जाता है कि प्रेसिडेंट के साथ हमेशा उनका पर्सनल फूड टेस्टर मौजूद रहता है और प्रेसिडेंट के खाने से पहले सारा खाना खाकर चेक करता है। एक बार दो हज़ार तेरह में प्रेसिडेंट ओबामा ने सेनेट रिपब्लिक मीटिंग में खाना खाने से इनकार कर दिया था। ऐसा इसलिए क्योंकि उस वक्त उनका फूड टेस्टर्स उनके साथ मौजूद नहीं था। ऐसा भी माना जाता है कि अगर प्रेसिडेंट को पिज्जा या फिर कोई भी फास्ट फूड खाना होता है तो इसकी भी डिलीवरी व्हाइट हाउस के बजाय किसी और एड्रेस पर कराई जाती है और इसके बाद भी फूड टेस्टर उसको टेस्ट करता है, फिर प्रेसिडेंट खाते हैं। अब हम बात करते हैं व्हाइट हाउस में मौजूद गार्ड डॉग्स की। प्रेसिडेंट की हिफाजत के लिए व्हाइट हाउस में गार्ड डॉग्स रखे गए हैं जो कि हाईली ट्रेंड हैं। उन्नीस सौ पचहत्तर से व्हाइट हाउस की प्रोटेक्शन के लिए बेल्जियन मेलियन ब्रीड के हाईली ट्रेंड डॉग्स रखे गए हैं। अगर किसी ने भी व्हाइट हाउस की फेंस लागने की कोशिश की तो ये डॉग्स पलक झपकते ही उसको अपने काबू में कर लेते हैं। दो हज़ार चौदह में एक शख्स व्हाइट हाउस की वॉल को लांघने में कामयाब हो गया। उसके पास कोई वेपन नहीं था, इसलिए उसको शूट नहीं किया गया, लेकिन फिर गार्ड डॉग्स ने अपनी ड्यूटी पूरी की और एक ही पल में उस आदमी को काबू कर लिया। अब हम बात करते हैं व्हाइट हाउस की आयरन फेंस के बारे में। वैसे तो व्हाइट हाउस को बाउंड्री वॉल की काफी जरूरत है, लेकिन फिर भी आज तक कभी भी व्हाइट हाउस के बाहर कंक्रीट वॉल नहीं बनाई गई, क्योंकि जनरल पब्लिक का ये राइट है कि वो व्हाइट हाउस को देख सके। इसीलिए पूरे अठारह एकड़ में फैले इस बिल्डिंग के चारों ओर सिर्फ आयरन फेंस लगाई गई है ताकि पब्लिक को व्हाइट हाउस साफ साफ दिख सके। वैसे तो व्हाइट हाउस की फेंस को लागने के पहले भी कई इंसिडेंट सामने आ चुके हैं, इसलिए व्हाइट हाउस की फेंस को छह फीट से बढ़ाकर दस फीट कर दी गई है। और साथ ही साथ ऐसा सिस्टम लगाया गया है कि अगर किसी की भी फेंस को लागने की नीयत भी हुई तो ये बात SECURITY टीम को मालूम पड़ जाएगी। यह सिस्टम इस प्रकार काम करता है कि अगर नॉर्मल से ज्यादा प्रेशर फेंस पर पड़ा तो उसी वक्त एक अलर्ट SECURITY रूम में चला जाएगा और SECURITY वहां पहुंच जाएगी। अब हम बात करते हैं व्हाइट हाउस में मौजूद ड्रोन SECURITY सिस्टम की। व्हाइट हाउस की SECURITY ड्रोन द्वारा भी की जाती है। ये ड्रोन दूसरे ड्रोन्स को डिटेक्ट करते हैं और उनके पास पहुंचकर उनके प्रोपेलर्स को डैमेज कर देते हैं।
और इस तरह से दूसरे ड्रोन्स क्रैश हो जाते हैं। इस तरह से यह काम मिनटों में नहीं बल्कि चंद सेकेंडों में किया जाता है। व्हाइट हाउस में इतनी टेक्निकल SECURITY के साथ साथ यहाँ पे ढेर सारे स्नाइपर्स और आर्म SECURITY फोर्सेस रखे गए हैं जो कि व्हाइट हाउस के चारों तरफ मौजूद रहते हैं। यूएस प्रेसिडेंट और उनकी फैमिली को सिक्योर रखने के लिए ऐसे और भी बहुत सारे SECURITY सिस्टम इंस्टॉल किए गए हैं। हमें उम्मीद है कि लग्जरी टेल्स की ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।